आगरा में सरवाधेत लोग की एड चैनल सीन्यूस के एड को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और जो आज की हमने प्रेस कॉंफरेंज रखी है वो इस बात पर रखी गई है कि जो उत्तर प्रदेश में काफी समय से जो कस्टोरियल डेथ और बाकी सारी चीजे हो रही है और जो रिसेंटली अभी हुआ है एक्टिविटी उसके प्रोसेस पर हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं औ और सबसे इंपॉर्टन चीज़ हम यह कहना चाहते हैं कि जो उत्तर प्रदेश सरकार ने जो एक कमेटी कॉंसिट्यूट की है वो बहुत जल्दी कर दी है क्योंकि यह जो मामला है वो सिर्फ एक स्टेट का नहीं है यह तीन स्टेट का है हो सकता है चार स्टेट भी इसमें इसमें जो बैतर होता कि अगर उत्रपरदेश सरकार सेंटर गॉर्मेंट से कमिटी बनाने के लिए आग्राय करती है और वो सुप्रीम कोट के सिटिंग जर्श से करते है अब प्रशन इसका नहीं है कि वो उत्तरप्रदेश का मामला आए या मद्धरप्रदेश का मामला है प्रशन ये है कि बार बार ये दावा करना कि मैं अगर शपत ले रहा हूं तो या तो वो जो बदमाश है या जो अवांची तरता है वो प्रदेश छोड़के भाग जाएं वरना मैं उनको भेज दूँगा ये अपने आप में एक वेक्तर ये बताता है कि उनकी कारेशेरी क्य यदि इसको पूरी तरह से जानकारी हासिल करके और उसके बाद में सजा मुकर्रित की जाती तो शायद लोगों का न्याय पर भरुसा बंता कि जब हमारे पास में सरगना आ गया है जैसे के चंदरा साब ने का सरगना आ गया है तो हमें बहुत सारी चीजों की उनकी भी जान मुझे sect सि अब हैं कहा तक है अपरादि को समप्त करना है अपरादी को समक्त करने से स्मस्या समाधान नहीं निकलेगा फुलिस का काम है अपरादी को पकड़ कर दो नियायले के सामने टेश करना है यह देश सम्विधान से चलता है कानून से चलता है इस मामले में दुर्भा के पूलिस सिती है जिनके उपर कानून की रक्षा करने की जिम्मेदारी थी उसे हम हत्यारे बन गए आप उजेन से लेकर आ रहे हैं इस बाद तो कौन यकीन कर सकता है गाड़ी के अंदर छेया साथ पुलिस माले बेट एंगे पीजे का प्राधी किसी किस्तल चील की चल देगा जिस गाड़ी को बता के उल्टी पल्टी वह गाड़ी जिस सिस्तिती में खड़ी ऐसा लगता है ले जा कि उसके क्रेण की सायता से या हाथों से उठाकर ट्रक दिया गया वो गाड़ी उस काफल अगर हम लोग नियाला नियाला खोड़ने के बैठ जाएंगे पुलिस अपना कानून चिरा के लोगों को मारना सुरू कर देगी तो यह कहीं रुकेगा नहीं चलता रहे गा यह दूसरी बात यह है कि जो छोटे मोटे जो बातें ख़बर मिलनी थी आपको कानून के इसाब से उन पर करवाई होती कुछ और पकड़ जाते बहुत से लोग बच गए इससे दो आदमी के मढ़ने से पचासों आदमी बच गए जिनोंने खराब काम किये हैं जिनोंने उल्टे-जिरे काम किये वो अब आपके पास कोई गवाई नहीं है कोई वो भी नहीं है किसको दिया किस से लिया क्या है आप पास कोई ख़बर है इसकी नहीं है कुछी की बात है अपराद ही मारे जा रहे हैं बहुत अच्छी बात है लेकिन बगास दुपर पैदा कैसे हुगा सबसड़ी बात है आठ पुलिस वाले मरवाने के बाद बगास दिखाई दिया उससे पहले बगास देवा कहा था दूसी बात इसी में एक 17 साल का बच्चा प्र सही माने विजे प्रेस्ट इसी लिए है कि यह आम लोग हैं आपर कोई राजनीतिक आदमी नहीं है यह आम लोगों की सेड़ी में बात कर रहे हैं